हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ पाटोड़े से रायता बनाना। यह एक राजस्थानी डिश है। इसके लिए लेंगे हम बेसन और उसको हम तीन गुना पानी में, अगर एक कटोरी बेसन ले रहे हैं तो तीन गुना पानी उसमें लेंगे और उसे घोल लेंगे। इसमें डालेंगे नमक, थोड़ी सी मिर्च और थोड़ा सा हल्दी और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इसमें थोड़ा सा जीरा भी डाल दें आप और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, इस बैटल को हम पहले से ही तैयार कर लेंगे। कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और उसमें हम इसको डाल देंगे। ये देखिए, इसको हम अच्छे से चलाएंगे ताकि ये गाढ़ा हो जाए। पाटोड़ा बनाने की विधि मैंने पहले भी अपने चैनल पे डाली है, आप उसमें जाकर देख सकते हैं। ये देखिए, इसके गाढ़े होने लग जाएगा ये फटाफट, इसीलिए इसे लगातार चलाएं दोस्तों, इसको रोकना नहीं है। ये एक ऐसी डिश है कि इसका आप रायता भी बना सकते हैं, इसकी चाट भी बनाकर खा सकते हैं और इसको आप ऐसे भी खा सकते हैं नाश्ते की तरह। और ये सब्जी तो है ही एक राजस्थानी, मतलब ये कि आप एक डिश से तीन आइटम आराम से बना सकते हैं। तो ये देखो, मेरा गाढ़ा होना शुरू हो गया है दोस्तों। एक बात और, अगर आप मेरे चैनल से नए जुड़े हैं तो बेल आइकन ज़रूर दबाएं और इसको चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये देखिए, बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इसमें हम प्लेट में तेल लगाएंगे। मैंने प्लेट टेस्ट भी आपको बता रखा है, आप वीडियो चैनल पे जाकर देख सकते हैं। इसको हम सारे को इस थाली में जमा देंगे। ये देखिए दोस्तों, ये बहुत ही चटपटी टेस्टी, आप इसमें अचार का मसाला भी मिला सकते हैं, आप इसको स्पाइसी भी बना सकते हैं, इसको खाली नमक के साथ भी बना सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इसमें मसाले ऐड करें, इसे आप प्लेन भी बना सकते हैं। ये देखिए, सारा मैंने इसमें प्लेट में निकाल दिया है। अब इसको हम पूरा एक रेट फैलाएंगे बिल्कुल बराबर, ताकि जो कहीं से मोटा कहीं से पतला ना रहे। ये देखो दोस्तों, और ये खाली बेसन से बनने वाली एक डिश है, इसमें बहुत ज़्यादा सामान नहीं लगता है, बहुत ही कम सामान में और बहुत ही फटाफट बनने वाली डिश है और इसे बच्चे बहुत पसंद करते हैं। इसमें हल्का सा मसाला डालकर अगर आप ऐसे ही चाट की तरह खाएंगे प्याज व्याज डाल के, तो ये बहुत बेहतरीन चाट बनती है, खाने में भी टेस्टी होती है। सुनकर ही मुंह में पानी आ रहा है ना दोस्तों। ये देखो, मैंने इसे ठंडा कर लिया है और इसे बर्फ़ी की शेप में काटा है। ये देखो कितना सॉफ्ट, एकदम सॉफ्ट और टेस्टी। इसको बनाते बनाते ही दोस्तों आपके मुंह में पानी आ जाएगा और एक बार अगर आप बना लेंगे तो आपका बार बार मन करेगा कि इसको मैं फटाफट तैयार कर लूँ। इसे बनाने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता दोस्तों।
ये मात्र पाँच दस मिनट में तैयार होने वाली डिश है। ये देखिए, और ना ही ज़्यादा सामान इकट्ठा करना पड़ता है, तो आप इसको झटपट बना सकते हैं। औरों को भी बताएं, एक राजस्थानी की बेहतरीन डिश है ये। ये देखिए, और इसको हम छोटे-छोटे पीसों में काट लेंगे। ये देखिए, मैंने बारीक बारीक टुकड़ों में काट लिया है। अब लेंगे हम घर का जमा हुआ दही, इसको मैंने फेंट लिया है अच्छे से। इसमें ये देखिए, बिल्कुल इसमें भुना हुआ जीरा ज़रूर डालें। अगर पुदीने की चटनी है तो बहुत ही बढ़िया बात है, और नहीं है तो कोई बात नहीं। ये देखिए, इसको मैंने भिलो लिया है। ये घर का जमा हुआ दही है, और वैसे भी दोस्तों गर्मियाँ हैं। इसमें डालेंगे हम थोड़ी सी लाल मिर्च। अब इसमें ऐड करेंगे हम थोड़ा सा पाटोड़ा डाल देंगे अपना, और इसको ये देखिए, अब इसमें मिलाएंगे बाकी मसाले। नमक आप उस समय डालें दोस्तों जब आप इसे सर्व कर रहे हो, पहले से ही नमक मत डालना, नहीं तो दही खट्टा हो जाएगा। ये देखिए, इसमें डाला मैंने भुना हुआ जीरा, और ये नमक है, लेकिन हम इसमें ऐड नहीं कर रहे हैं। जब हम इसे यूज़ करेंगे तब इसमें डाल देंगे। ये देखो, अगर पाटोड़ा आपको लग रहा है कि थोड़ा कम है हिलाने के बाद, तो इसमें थोड़ा सा और ऐड कर लें। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया डिश है दोस्तों, सुनकर भी पानी आ रहा है मुंह में, और जब आप बनाएंगे तो बेहतरीन है, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए, हमने इसे भुने हुए जीरे के साथ सजा दिया है। नमक नहीं डालना है, मैं बार-बार बता रही हूँ दोस्तों। ये देखो, ये थोड़ी सी पुदीने की पत्तियाँ हैं मेरे पास, मैंने ये इसके ऊपर डाल दी हैं। ये हमारा रायता खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। पराठे के साथ, पूरी के साथ, आप किसी भी चीज़ के साथ इसे यूज़ करें। आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में जाकर ज़रूर बताएं कि आपका पाटोड़ा कैसा बना है और अगली मैं कौन सी डिश आपके लिए बनाऊं।